Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको अपना vlogging setup दिखाने वाला हूं, साथ ही आपको YouTube पर जीरो से हीरो बनने की भी कुछ टिप्स देने वाला हूं। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को आप बिना स्किप किए हुए पूरा देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये है हमारा स्टूडियो जिसे मैं अपने न्यूज़ चैनल के लिए इस्तेमाल करता हूं, और ये वो सारे हथियार हैं जिन्हें मैं अपना व्लॉग वीडियो शूट करने में इस्तेमाल करता हूं। तो आप लोग ये देख सकते हैं, ये हमारा लैपटॉप है और ये ट्राइपॉड है। ये ट्राइपॉड जिसका राम नाम सत्य हो चुका है फ़िलहाल,
क्या बात कर रहे रे बाबा?
अब इसको सिर्फ इसका अंतिम संस्कार बाकी है।
ये भगवान क्या जुल्म है।
और ये हमारा सबसे मजबूत गोरिल्ला ट्राइपॉड है जो हमने अमेज़ोन से ग्यारह सौ रुपये में मंगाया था। और ये लाइट है एक छोटी सी जिसे मैं न्यूज़ चैनल के ही लिए इस्तेमाल करता हूँ। इससे पहले मैं इसका, जब मैं स्टूडेंट लाइफ थी तो इसे मैं यूज़ किया करता था। और एडिटिंग के लिए मेरा लैपटॉप है। और ये है बोया का माइक जिसे मैंने साढ़े नौ सौ रुपये में ख़रीदा था आज से चार साल पहले न्यूज़ चैनल के लिए, लेकिन अब तो इसका रेट बहुत काफ़ी कम हो गया है। और ये है सबसे बढ़िया चीज़ वायरलेस माइक है ग्रेनारो का, जिससे लगभग सात आठ महीने पहले मैंने लिया था, लगभग तीन हज़ार रुपये के आसपास पड़ा था। और ये एक ट्राइपॉड और है। बाकी ये ग्रीन स्क्रीन आप लोग देख रहे हैं, ये भी मैंने अपने न्यूज़ चैनल के लिए ही ख़रीदी थी, जिसका इस्तेमाल मैं कभी-कभी अपने vlogging में कर लेता हूँ, बहुत रेयर केस में ही।
अरे कहना क्या चाहते हो?
दोस्तों, ये जुगाड़ू लाइट हमने बनाई थी, पचास रुपये मैंने खर्च किए थे, ये एलईडी लाइट लाई थी और लगभग बीस पच्चीस रुपये का ये सिल्वर फॉल लाया था, जिसकी वजह से मैंने ये बनाई थी। एक ये है और एक ये लाइट है जो मुझे काफ़ी हेल्प करती है वीडियो शूट करने में। तो दोस्तों, अगर आप भी अपना एक नया YouTube channel शुरुआत करना चाहते हैं तो सबसे बड़ी चीज़ है आपको अपनी वॉइस, जो वीडियो की वॉइस है उसको आपको सही रखना पड़ेगा, तभी आप YouTube पे ग्रो हो सकते हैं। साथ ही आपको एक शेड्यूल बनाना पड़ेगा, चाहे आप रेगुलर एक वीडियो अपलोड करें, हफ्ते में एक वीडियो अपलोड करें या महीने में एक वीडियो अपलोड करें, आपको अपने शेड्यूल के हिसाब से ही काम करना है, तब जाकर आप अपने मकसद में कामयाब हो पाएंगे और YouTube channel पे ग्रो कर सकते हैं। तो शुरू में अगर आपके पास केवल आपका एक मोबाइल है तब भी आप vlogging शुरुआत कर सकते हैं, लेकिन आप एक सस्ता माइक खरीद सकते हैं तो खरीद लीजिए, क्योंकि इससे आपकी वॉइस क्वालिटी बहुत अच्छी हो जाती है। तो जाहिर सी बात है, अगर वॉइस क्वालिटी अच्छी होगी तो आपको ऑडियंस रिटेंशन अच्छा मिलेगा, लोग आपकी वीडियो को अच्छे से देखेंगे, ज़्यादा देर तक देखेंगे, तो आपका वॉच टाइम भी जल्दी से पूरा हो जाएगा। मैंने अपना चैनल कैसे ग्रो किया दोस्तों, डेढ़ साल हो गए हैं मुझे इस चैनल पे काम करते हुए। इससे पहले मेरा एक न्यूज़ चैनल भी है, जब मैंने इस पे रेगुलर काम किया था तब इसकी अर्निंग भी हमारे इस चैनल पे बढ़ रही थी और साथ ही ये आठ महीने में मेरा ये चैनल मोनिटाइज हो गया था। तो आप लोग भी अगर vlogchannel बनाना चाहते हैं तो उस पर आप रेगुलर रहिए ताकि आप भी को भी जल्दी से ग्रो मिल सके। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।